दोस्तों अगर आपने सिर्फ एक बार ये वजीफा कर लिया तो आपकी मौभबत आपकी हो जाएगी जियां आपने बिल्कुर dawn तुना है ये एक बार वजीफा करते ही इतना जादा पावर्फुल है कि आपकी मौबबत को आपके पास खीच के ले आएगा चाहे आपकी मौबबत साथ समंदर पार ही क्यों ना रहती हो तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि ये वजीफा को कैसे करना है असलाम वालेकुम दोस्तों आपका बेहा दिस्तकबार है हमारे यूट्यूब चैनल में इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा तभी आपको पता चलेगा इस वजीफे को करने का सही तरीका क्या है कितने दिनों तक आपको इसे करना है और कैसे ये आपकी जिंदग सब्सक्राम करते हैं के आप महबद को अपने साथी को अपने पौला सकते आं शीक Whereas और कि कलिए इस और चाहते हैं कि हंशा आपकी साथ बना रहे सिर्फ कि लिए आपको इस वजीफे का उपड़करना है इस वजीफे को this पूरा करने लग जाए और उसकी मुहबब इतनी जादा हो जाए कि वो आपसे मिलने के लिए तड़पने लग जाए तो इसे कैसे करना है दोस्तों सबसे पहले तो इस बात का धिहान रखें कि आपको पांच वक्त की नमाज जो है वो पक्की करनी है अगर आप पांच वक्त की नमाज नहीं पढ़ते हैं तो शुरू कर दीजे पांच वक्ती नमाज पढ़ना उसके बाद दूसरी चीज यह है कि आपको जब भी इस वजीफे को करना है तो पाक साफ होकर घर में किसी ऐसी जगे पर बैठें जहां पर आसपास में कोई शोर ना हो पूरे फोकस के साथ ध्यान ल चाहते हैं कि अजरत को याद करते हुए मकसद को अपने दिमाग में सोच उस व्यक्ति का उस शक्स को नाम मोलना है और उसके बाद अपनी मोहबबत का इसधार उनके सामने करना हैं लेकिन आपको जहन में एक तस्वीर बनानी है कि वह व्यक्ति आपके सामने बैठा हुआ और उसके बाद आपको अपना मकसद उनसे कह देना है कि आप उनसे मुहबबत करते हैं आप चाहते हैं कि वो भी आपकी जिन्दगी में आ जाए और आपसे बें तहां मुहबबत करने लगे उसके बाद आपको जो अमल पढ़ना है वो बहुत ही आसान है सबसे पहले तीन बार आपको बोलना है दुरूदे पाक जो सबसे चोटी दुरूदे पाक होती है सललाहो अलहीवसलम वह आप तीन बार बोल दीजे और जैसे ही वह तीन बार बोल दी उसके बाद आपको बोलना है या माने ओ या माने ओ आपको बोलना है दोसो मर्तबा दोसो मर्तबा गिंद कर आप या माने हो बोल दीजे, या माने हो, या माने हो, ऐसे आपको continue बोलना है, और या माने हो बोलने के बाद आपको फिर से तीन बार दुरूदे पाक पड़ देगी, इस तरह से आपका जो वजीफा है ये पूरा हो जाएगा, और आप वहां से उठ जाएए, अपना जो भी काम आ करें, साथ दिन तक आपको बिना नागा याद करके इसको करना है, कहीं काजस पे लिख लिए कि पहला दिन घौन साथा दूसरा दिन कोल सा है, इस तरह से साथ रोज जरूर करें, और साथ रोज के बाद ये बिल्कुल पक्का हो जाएगा, और आपकी मुहबत को आपके पास पर नज़र आ रहा होगा या फिर हमारे टाइटल में हम अपना नंबर डाल देंगे आप उस नंबर पर हमें कॉल कर सकते हैं तो दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया मिलते हैं अगले वीडियो में शब्बाख है